चंद्र राशे धनू का मासिक राशिफल अप्रेल दो हजार चौबीस। स्वास्थ्य मासिक राशिफल दो हजार चौबीस भविश्यवानी करता है कि यह महीना स्वास्थ्य के द्रिष्टि कोन से कुछ उतार चड़ाव से भरा रहने वाला है। तीसरे भाव में मंगल और शनी का प्रभाव होने तथा चतूर्थ भाव में रहू, सूर्य, शुक्र के प्रभाव होने से आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। आपको गले या कंधों में जकडन या दर्द होने की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता है। आपका दाहिना कान भी प्रभावित हो सकता है। इसके साथ ही चतूर्थ भाव और सूर्य पर राहू का प्रभाव होने के कारण महीने के पूरवार्द में आपको अपने हृदय का ध्यान रखना चाहिए और कोई भी ऐसा कार्या ना करें, जो आपके हृदय के लिए नुकसान दा करेंगे। करिया, करिया के द्रिष्टि कोन से ये महीना उतार चड़ाव से भरा रहने वाला है। महीने की शुरुआत से ही केतू महाराज आपके दशम भाव में रहेंगे जो आपके मन को भटकाते रहेंगे। आपके मन में संतुष्टी का भाव कम होगा। आपको होने की भी संभावना बन जाएगी इसलिए अपनी नौकरी में बहुत साबधानी बरते क्योंकि आपकी गलती परेशानी खड़ी कर सकती है। महीने की शुरुआत में रहु, सूर्यों और शुक्र चतुर्थ भाव में बैठ कर दशम भाव को देखेंगे जिस से बहुत सार कार्यक्षेत्र में आपके सामने एक साथ आ सकती हैं, उन्हें एक चुनोती की भाती स्वीकार कर उनका सामना करें तभी आप नौकरी में अच्छा प्रदर्शन कर पाने में काम्याब होंगे। पर चल रहा है और इसे आगे बढ़ने का मौका दें। अपने व्यापार में कुछ नए लोगों का समावेश करें। इसका मतलब यह है कि कुछ नए लोगों के साथ संपर्क स्थापित करें जो आपके व्यापार को आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। ऐसा करने से आपका व्यापार और अधेक विस्तार पाएगा और आपको उन्नती प्रदान करेगा प्रेम विवाह व्यक्तिगत संबंध यदि आप किसी प्रेम संबंध में हैं तो आपके लिए महीने का पूरवार्ध बहुत अनुकूर रहेगा ब्रहस्पती और बुद्ध के प्रभाव से आप प्रेम जीवन का भरपूर लुत्फ लेंगे आप और आपके परिजनों के बीच की नजदी कियां बढ़ेंगी आप एक दूसरे से ज्ञान धर्म की ही नहीं करेंगे बलकि किसी तीरत स्थल पर घूमने भी जा सकते हैं आपसी बातों को विचारों को साज़ा करने से आप ए पंचम भाव होगा और उससे पहले ही बुद्चतुर्त भाव में वापस लोट जाएंगे तो ब्रहस्पती और सूर्य के प्रभाव से आपके प्रियतम को कोई बड़ा पद मिल सकता है यदि वो किसी नौकरी की तयारी कर रहे हैं तो इस दौरान उन्हें सरकारी नौकरी की प्राप्ती हो सकती है जिससे आपको उन पर गर्भ होगा और आपका रिष्टा और भी बहतर हो जाएगा यदि विवाहित जातकों की बात करें तो सब्तम भाव के स्वामी बुद्ध महराज वक्री अवस्था में पंचम भाव में रहेंगे जिससे आप और आपके जीवन स प्राथी के बीच प्रेम शब्दों में जहलकेगा एक दूसरे से प्यार भरी और समझदारी भरी बाते करेंगे एक दूसरे का मार्ग दर्शन करेंगे अच्छे पती पतनी के रूप में अपने जीवन को सुचारू रूप से व्यतीत करेंगे उसके बाद 9 अप्रेल को बुद महाराज के साथ चतुर्थ भाव में रहेंगे इस दौरान वेवाहेक जीवन में तनाव और टक्राव की स्थिती बन सकती है आप और आपके जीवन साथी के बीच ग्रह क्लेश हो सकता है क्योंकि मंगल का चतुर्थ प्रभाव और बुद के साथ युती संबंध जुबानी जंग हो सकती है एहम का टक्राव हो सकता है इससे बचने के लिए वाद विवाद को बढ़ने से पहले ही रोक ले और थोड़ा शांत हो जाएं परिवार के सदस्यों को अपने वेवाहेक जीवन में ज्यादा हस्तक शिप करने से रोकेंगे तो मामला सुलज सकता ह सला, आपको एक अच्छी सी गुणबत्ता वाला पीला पुखराज रत्म गुरुबार के दिन सोने की मुद्रिका में जड़वा कर अपनी तरजनी अंगुली में धारन करना चाहिए राहू के दुशप्रभाव को दूर करने के लिए बुधवार के दिन किसी उध्यान में नाग केसर का पौधा लगाएं प्रति दिन अपने मस्तक पर हल्दी अथवा पीले चंदन का या केसर का तिलक लगाएं गुरुवार के दिन पीपल का व्रिक्ष रोपे और उसे बिना छुए जल देकर सिचित करें सामान्य मासिक राशिफल दो हजार चौबीस के अनुसार यह महिना धनू राशी का जातकों के लिए मिले जुले परिनाम देने वाला रहेगा लेकिन कुछ मामलों में आपको थोड़ी सावधानी बरतनी अपेक्षित होगी कार्यक्षेत्र में उतार चड़ाव की स्थितियां रहेंगी लेकिन व्यापार अनुकूल स्थितियों में आगे बढ़ेगा और आपको मुस्कुराने का मौका देगा खुद का स्वास्थय बिगरने की संभावना है और आपके परिवार के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थय में भी समस्याएं आ सकती हैं इसलिए उनका भी स्वास्थय संबंधित समस्याओं के प्रती ध्यान रखना जरूरी होगा विदेश यात्रा की संभावना बहुत कम है लेकिन अपनों से प्रयास कर सकते हैं परिवार का कोई सदस्य विदेश जाने में काम्याब हो सकता है इस महीने वैसे यात्रा होने के अच्छे योग बनेंगे प्रेम संबंधों के लिए समय अनुकूर रहेगा महीने का उत्तरार्ध कुछ कमजोर है जबकि वैवाहिक संबंधों में उतार चड़ाव के बावजूद प्रेम बना रहने की संभावना दिखाई देती है परिवार वालों का हस्तक्षेप आपके निजी जीवन में थोड़ी समस्या उत्पन कर सकता है विद्यार्थियों के लिए महीना अनुकूल है अपनी प्रतेभा को चमकने का मौका दे जी भरकर मेहनत करें इससे आपको अच्छे परिनाम मिलेंगे आर्थिक लाब भी होंगे और आपकी आर्थिक स्थिती अनुकूल हो जाएगी वितर, यदि आपकी आर्थिक स्थिती को देखा जाए तो महीने की शुरुआत में ब्रहस्पती और बुध पंचम भाव में बैठकर आपके एकादश भाव को देखेंगे जिससे आमदनी में कोई बड़ी बाधा नहीं आएगी आपकी आमदनी सुचारू रूप से चलती रहेगी आर्थिक लाब होंगे चोथे भाव में राहु, सूर्य, शुक्र के प्रभाव से घर में किसी बहुत आवश्यक काम के लिए या किसी परिजन की स्वास्थय समस्याओं के लिए धन व्याय करना पड़ सकता है हालांकि 23 अप्रेल को मंगल के भी चतुर्थ भाव में आ जाने से और वहां से एकादश भाव पर द्रिष्टी डालने से आमदनी में और अच्छी बडोतरी होने के योग बनेंगे मेश राशी के सूर्य 13 अप्रेल से पंचम भाव में आकर आपकी आमदनी का मार्ग प्रशस्त करेंगे सरकारी क्षेत्र से लाब के योग बनेंगे व्यापार में भी उत्तम धन लाब होगा इस प्रकार यह महीना आपकी आर्थेक स्थिती को सुद्रिड बनाने में मददगार बनेगा मित्र एवं परिवार यह महीना पारिवारिक तौर पर उतार चड़ाव से भरा रहने की संभावना है दूसरे भाव के स्वामी शनी महाराज कुंडली के तीसरे भाव में मंगल महाराज के साथ विराजमान रहकर पारिवारेक और कुटुम के मामलों में समस्याइं उत्पन कर सकते हैं आपसी संबंधों में तनाव और टक्राव बढ़ेगा आपकी वानी में कड़वाहट बढ़ सकती है जो अपनों को चुब हो सकती है और इससे आपके रिष्टे प्रभावित हो सकते हैं भाव बहनों को स्वास्थ समस्याइं और कुछ परेशानियां पीडित कर सकती हैं ऐसी स्थिती में आपको उनका साथ देना चाहिए क्योंकि यह आपका कर्तव्य भी है महीने के उत्तरार्ध में जब मंगल मीन राशी में 23 अप्रेल को चले जाएंगे और अकेले शनिदेव तृतिया भाव में रहेंगे तो भाई बहनों का सुख मिलेगा और उनके साथ किसी यात्रा पर जाने की संभावना बनेगी चतुर्थ भाव पूरे महीने पीरित रहने की संभावना है चतुर्थ भाव में राहू, सूर्य और शुक्रेक साथ स्थित होंगे यहां राहू सूर्य का सूर्य ग्रहन दोश भी बनेगा जिससे माता और पिता के स्वास्थय पर भी ग्रहन लग सकता है इसलिए उनके स्वास्थय का पूरा ध्यान रखें 13 अप्रेल को सूर्य के पंचम भाव में जाने से और मंगल के 23 अप्रेल को चतुर्थ भाव में आ जाने से रहू मंगल अंगारक दोश के प्रभाव से भी पारिवारिक जीवन में अशांती रहेगी परिजनों का स्वास्थ्य बिगड़ा हुआ रहेगा इसलिए आपको सावधानी बरतनी होगी